गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज जो विषय है वो है रस। रस का रहस्य क्या है? सुंदरता में विचित्र आकर्षण होता है। यदि कोई सुंदर वस्तु हमारे सामने आती है तो हम आप से आप उसकी ओर खींचे चले जाते हैं। यदि हम बगीचे में घूमते समय कोई बढ़िया फूल देखते हैं या मार्ग में किसी सुंदर शरीर या मुख वाले व्यक्ति को देखते हैं, नगर के किसी भाग में किसी भवन की कला को देखते हैं, मंदिर या संग्रहालय में कोई सुडौल मूर्ति को देखते हैं, चित्रशाला में कोई बढ़िया चित्र अगर हम देखते हैं अथवा कहीं अन्यत्र कोई सुंदर वस्तु देखते हैं तो हम जितने ही व्यस्त क्यों ना हो या किसी भी तरह के काम में क्यों ना लगा हो, हम सब वो सब काम छोड़कर उसे देखने के लिए थोड़ी देर ही क्यों ना हो, हम वहीं पे रुक जाते हैं। उसे देखकर हम जिस आनंद का अनुभव करते हैं, उसको हम जितनी भी कोशिश करें, उसे हम वैसे का वैसा वाणी में कह सकते हैं, नहीं कह पाएँगे। और ना ही हम उसे लेखनी द्वारा प्रकट कर सकते हैं। ठीक इसी प्रकार का रुचिकर अनुभव हम किसी मनोरंजक उक्ति या बात को सुनने एवं पढ़ने पर किया करते हैं। हम जब कोई मनोहर रचना सुनते हैं या पढ़ते हैं, तब हमारे कान या हमारा मन उसकी ओर खिंच जाता है। उस सुंदर उक्ति को बार बार सुनने या पढ़ने से भी हम उसमें बार बार नया आनंद तथा हमें रस मिलता है। इस प्रकार की रचना चाहे गद में हो या पद में, सुनते या पढ़ते ही हमारे हृदय में आनंद पैदा कर देता है, जिसे हम कह नहीं सकते।
सुंदर, प्रभावशाली, हृदयस्पर्शी और आकर्षक उक्तियाँ ही कविता कहलाती है। रुचि भेद के कारण साहित्य शास्त्रियों ने कविता को भिन्न भिन्न परिभाषाएँ भी लिखी है। कोई सुनने में प्रिय शब्दों के समुदाय को कविता कहते हैं तो कोई अर्थ के सहित शब्द को। कविता के लिए दो बातें आवश्यक समझते हैं। वो ऐसी भाषाएँ उपयोग की जाए जो साधारण व्यवहार में आने वाली भाषा से अधिक सुंदर, संस्कृत और गठी हुई हो तथा उसका अर्थ रमणीक और आनंदप्रद हो। साथ ही उनका अर्थ ही, अर्थ भी मनोहर होता है। अतः निर्दोष, गुणपूर्ण, अलंकृत तथा मनोहर अर्थपूर्ण वाक्य को काव्य कहते हैं। किसी कविता को पढ़ने या सुनने से उसमें वर्णित वस्तु तथा विषय का शब्द चित्र देखने को मिलता है। इससे सहृदय को अलौकिक आनंद प्राप्त होता है। या फिर किसी काव्य में किसी युद्ध का सजीव वर्णन पढ़ या सुनकर हृदय में उत्साह, वीरता आदि का संचार होने लगता है। किसी की करुण कथा कवितावत पढ़ी या सुनकर हृदय में दया का स्रोत उमड़ पड़ता है। प्रकृति का कोई मनोहर शब्द चित्र अथवा कोई प्रेम प्रबंध पढ़ या सुनकर हृदय में अनुराग लाक्षित होने लगता है। कोई हंसने वाली कविता पढ़ या सुनकर श्रोताओं की हँसी गूंज उठती है। किसी घृणास्पद या भयोत्पादक दृश्य को कविता पद में पढ़कर या सुनकर हमारी नाक सिकुड़ने लगती है या फिर हमारी रोंगटे खड़े हो जाते हैं।
पाठक उन्हें बार बार पढ़ता है, फिर भी उसका मन नहीं भरता, वो कभी नहीं ऊबता है। कविता पढ़ने या सुनने और नाटक देखने से पाठक, श्रोता या दर्शक को लोक की अन्य सुखद वस्तुओं में अलम्य जो आनंद मिलता है और जिसको शब्दों के द्वारा ज्यों का त्यों प्रकट नहीं किया जा सकता, वही काव्य में रस कहलाता है। इसमें एक प्रकार से अपने आत्मा की चेतनता का ही प्रकाश होता है। मन में जो विविध भाव होते हैं, वे दूसरों के अपने जैसे भावों में अपनेपन का अनुभव करते हैं। इस प्रकार मन व्यक्तिगत भावों को समष्टि के भावों में मिला देता है। तब आत्मा अपना सहज चेतन रूप पा सकता है। यही उसमें रस का प्रकाश कहलाता है। हमारे हृदय में प्रेम, क्रोध, घृणा, करुणा, भय, उत्साह आदि भाव स्थायी रूप से सदैव बने रहते हैं। जब हम नाटक देखते या कविता पढ़ते अथवा सुनते हैं, तब प्रसंग के अनुसार कोई ना कोई भाव अवसर पाकर हमारे हृदय में जाग सा उठता है। इसी को रस का अनुभव कहते हैं। अर्थात मानव हृदय में सदैव प्रसुप्त अवस्था में विद्यमान रहने वाले मन के विकारों से ही रस की सिद्धि होती है। मान लो हम किसी निर्जन वन में संध्या के समय अकेले जा रहे हैं। अचानक सामने से कुछ लोग सिंह सिंह चिल्लाते हुए भागकर आते हुए हमें दिखाई पड़े। उनकी चिल्लाहट सुनते ही हमें ये शंका होती है कि कहीं सिंह आकर हम पर आक्रमण ना कर दे। इतने में उसकी दहाड़ भी हमें निकट ही सुनाई पड़ती है। अब तो क्या हमारा शरीर कांपने लगता है।
और फिर पसीना पसीना हो जाते हैं। जिधर सिंह की गर्जन सुनाई पड़ती है, उससे विपरीत दिशा की ओर हम अकस्मात भाग खड़े होते हैं। हमारे हृदय में भयपूर्ण रूप से छा जाता है। यहाँ पर जो भय का विषय है, सिंह अर्थात भय, सिंह के प्रति है। इस भय के उदय होने से ये विचार हुआ या यह शंका उत्पन्न हुआ कि सिंह कहीं हम पर आक्रमण ना करे। इसी प्रकार किसी शत्रु ने अगर हमसे अपमानजनक शब्द कहे हो, उनको सुनते ही क्रोध हमारे मुँह में तमतमा उठता है, हमारे आँख लाल हो जाते हैं, ओंठ फड़कने लगते हैं और उस पर प्रहार करने के लिए हमारे हाथ उठ जाते हैं। इस उदाहरण में शत्रु क्रोध का लक्ष्य है, अर्थात क्रोध शत्रु के प्रति है। उसके मुख से निकले हुए अपमानजनक शब्द क्या है? उद्दीपन है, क्योंकि उनसे क्रोध और भी प्रदीप्त हो जाता है। मुँह का तमतमाना, नेत्र का लाल होना, ओंठों का फड़कना, हाथों का उठना, ये सब क्रोध के कारण उत्पन्न चेष्टाएँ हैं। यदि शत्रु ने हमारे प्रति पहले दुर्व्यवहार किए थे तो वे भी इस अवसर पर हमें स्मरण स्मरण आएँगे और उसके बाद हमारा क्रोध और भी भड़क उठेगा। इसी तरह इस पात्र के हृदय में भय और क्रोध का जैसा वास्तविक संचार दिखाया गया है, यदि ऐसा ही संचार किसी काव्य या नाटक के पात्र में दिखाया जाए तो पाठक या दर्शक को भी भय या क्रोध की अनुभूति होने लगेगी। यही अनुभूति वास्तविक नहीं, रसात्मक होगी। अर्थात इस प्रकार पाठक या दर्शक के द्वारा जो भय या क्रोध अनुभव किया गया, भयानक और रौद्र रस कहलाएगा। रसात्मक अनुभूति चाहे जिस भाव का ही हो, आनंद स्वरूप ही कही जाएगी।
जैसे करुण रस के अनुभव में कभी-कभी आँसू आ जाते हैं, फिर भी रस आनंद स्वरूप ही माना जाता है। बात यह है कि शोक, भय, घृणा आदि के जो वास्तविक अनुभव में उनसे अपने व्यक्तिगत संबंध के कारण जिस प्रकार का शोभ होता है, उस प्रकार का शोभ व मानसिक विकार उन्हें रसात्मक अनुभव में नहीं होते। रस के अनुभव की दशा में हमें अपने व्यक्तित्व का कुछ भी ध्यान नहीं रहता है। स्थायी भाव क्या है? इस रस में जो स्थायी भाव होता है वो क्या है? मन की जो स्थिति किसी विशेष वस्तु अथवा व्यक्ति के प्रति किसी विशेष दशा में होती है, उसको भाव कहते हैं। जिस वस्तु व व्यक्ति के प्रति वो भाव प्रकट होता है उसे विभाव कहते हैं। भाव अनंत है। मानव हृदय में उठने वाले सभी भावों का लेखा भी नहीं लगाया जा सकता। फिर भी कुछ ऐसे भाव या मनोविकार है जिनके भीतर सभी प्रकार की मनोवृत्तियों का समावेश किया जा सकता है। कौन-कौन से भाव है? ये प्रधान भाव है, जैसे प्रेम, रति, हास, शोक, क्रोध, उत्साह, भय, घृणा, विस्मय यानी आश्चर्य और निर्वेद या वैराग्य। ये भाव हृदय में सदैव अज्ञात दशा में रहते हैं। अनुकूल अवसर या कारण पाते ही, अनुकूल अवसर जैसे कोई काव्य पढ़ने पर या नाटक देखने पर वो जाग पड़ते हैं। यही भाव हृदय में सहज या स्वाभाविक रूप से स्थिर रहते हैं, उसमें स्थायी रूप से विद्यमान रहते हैं। इसलिए इन भावों को स्थायी भाव कहते हैं।
विभाव क्या है? किसी भाव के प्रवर्तन में दो पक्ष आवश्यक होते हैं। एक तो वो जिसके हृदय में भाव उत्पन्न और संचारित होता है और दूसरा वो जिसके प्रति भाव प्रवृत्त होता है। जिसके हृदय में भाव उत्पन्न एवं संचारित होता है, वो आश्रय कहलाता है। जिसके प्रति भाव प्रवृत्त होता है, वो आलंबन। काव्य में नायक और नायिका आलंबन के रूप में ग्रहण किए गए हैं। प्राकृतिक पदार्थ और विविध प्रकार के व्यक्ति भी कविता में आलंबन होते हैं। स्थायी भाव आश्रय के हृदय में किसी के प्रति उत्पन्न होकर कुछ कार्यों या वस्तुओं से बढ़ता भी है। भावों को उद्दीप्त करने वाले इस प्रकार के कार्यों या वस्तुओं को उद्दीपन कहते हैं। उद्दीपन दो प्रकार के हम देख सकते हैं। एक वे जो आलंबन में ही होते हैं, अर्थात आलंबन की शारीरिक चेष्टाएँ, बातें आदि, और दूसरे वे आलंबन से अलग होते हैं। प्रत्येक रस के उद्दीपन विभाव प्राय अलग अलग ही होते हैं। जैसे श्रृंगार रस में नायक नायिका की चेष्टाएँ या उक्तियाँ आलंबनगत उक्तियाँ उद्दीपन होगी, लेकिन वन, उपवन, चांदनी, समीर, पुष्प इत्यादि भी जो आलंबन से अलग वस्तुएँ होती है, उद्दीपन हो जाती है। आलंबन और उद्दीपन साहित्य में विभाव के अंतर्गत माने जाते हैं। भाव सामान्यतः वासना के रूप में स्थित रहते हैं। जो व्यक्ति या वस्तु इन भावों को विशेष रूप में प्रवर्तन करती है, वो विभाव कहलाती है। विभाव शब्द का अर्थ है विशेष रूप से भाव की प्रवर्तित करने वाला।
आगे हम पढ़ेंगे अनुभव। आश्रय के हृदय में स्थित स्थायी भाव का ज्ञान उसकी शारीरिक चेष्टाएँ और उक्तियों के द्वारा होती है। अर्थात इन्हीं चेष्टाओं और वचनों से स्थायी भाव का व्यंजना होती है। शारीरिक चेष्टाएँ या वचनों द्वारा व्यक्त किए जाते हैं। केवल भावों का नाम ले लेने से उनकी रस के रूप में अनुभूति नहीं होती है। जैसे लक्ष्मण ने क्रोध किया, इतना कह देने भर से रौद्र रस नहीं हो जाएगा। जब क्रोध के फलस्वरूप लक्ष्मण के विविध शारीरिक व्यापारों, उनके मुख से निकली आवेगपूर्ण बातों का वर्णन किया जाएगा, तभी इसमें रस होगा। आलंबन के प्रति किसी भाव के उत्पन्न होने पर आश्रय के शरीर में कुछ विशेष चेष्टाएँ दिखलाई पड़ने लगती है। उसके मुख से वचन भी कुछ विशेष ढंग से निकलने लगते हैं। इन्हीं चेष्टाओं और वचनों के द्वारा, इन्हीं चेष्टाओं और वचनों के द्वारा हम आश्रय के हृदयगत भावों की सूचना पाते हैं। इन्हीं चेष्टाओं और वचनों को अनुभव कहते हैं। धन्यवाद।